Hello everyone, welcome back to Target for IQ. मेरा नाम है वैभव। जैसा कि हम सीआरपीसी में पहले पढ़ते हुए आ रहे थे कि अगर कोई व्यक्ति मजिस्ट्रेट के पास जाता है और कंप्लेंट फाइल करता है अंडर सेक्शन 200, तो मजिस्ट्रेट क्या करते थे, उस कंप्लेनेंट को उसके साथ जो विटनेसेस आए हैं उनको एग्जामिन करते थे और प्रोसीजर स्टार्ट हो जाता था। चाहे कोई आ, हम कंप्लेंट किसी भी इंडिविजुअल के अगेंस्ट करें या किसी भी पब्लिक सर्वेंट के अगेंस्ट करें। वहीं एक और सेक्शन था सेक्शन 156 क्लॉज 3, वो बात करता था कि अगर पुलिस ने कोई प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट नहीं करी है, ढंग से प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन नहीं चल रही है, तो एक व्यक्ति 155 या 156 क्लॉज 3 के एप्लीकेशन मजिस्ट्रेट के सामने लगाता था और मजिस्ट्रेट क्या करते थे, इन्वेस्टिगेशन का ऑर्डर देते थे कि आप इन्वेस्टिगेशन शुरू करें या आप जो इन्वेस्टिगेशन करें ढंग से नहीं कर रहे, आप दोबारा से उसको इन्वेस्टिगेट करिए। ठीक, तो ये दोनों सेक्शंस थे जो काफ़ी मेरे ख्याल से ठीक थे। बट अगर अब हम बात करें तो जो न्यू प्रोवी न्यू क्रिमिनल लॉ आया है बी एन एस एस, जिसको सी आर पी सी ने सी आर पी सी को रिप्लेस कर दिया गया है, तो अब उसके तहत यानी अब बी एन एस एस के तहत अब पुलिस की दादागिरी स्टार्ट हो चुकी है। अब कैसे हुई है, दो प्रोविजंस। अब वो प्रोविजंस क्या है, आइए उसको पढ़ते हैं। जो हमारा एक सेक्शन है सेक्शन 223 ऑफ बी एन एस एस में, उसमें एक न्यू प्रोविजन ऐड किया गया है, यानी क्लॉज टू। क्लॉज टू में बोला गया है, ये कंप्लेनेंट की बात, मतलब जो हमारा सेक्शन 200 था अब वो हो गया सेक्शन 223। ठीक, अब 223 पे एक न्यू प्रोविजन ऐड किया गया है क्लॉज 2, जिसमें बोला गया है magistrate shall not take cognizance on a complaint against a public servant. यानी कि अगर आप कंप्लेंट फाइल करने करने जा रहे हो मजिस्ट्रेट के सामने, और किसकी कंप्लेंट, पब्लिक सर्वेंट की, कि वो अपनी ड्यूटी ढंग से नहीं कर रहा या पब्लिक ड्यूटी करते समय उसने अपना ऐसा एक्ट किया है जो एक ऑफेंसिव कैटेगरी में फॉल करता है, तो अगर आप ऐसे पब्लिक सर्वेंट की कंप्लेंट कर रहे हो तो जो मजिस्ट्रेट साहब हैं वो उस पर अभी कॉग्निजेंस नहीं लेंगे। मजिस्ट्रेट साहब बोल देंगे कि मेरे हाथ बंधे हुए हैं, मैं अभी कॉग्निजेंस नहीं ले सकता। अगर उनको कॉग्निजेंस लेना, स्टेप फॉरवर्ड अपना अपना स्टेप आगे लेके जाना है, तो उनको दो चीज़ों का ध्यान रखना पड़ेगा। पहली, such public servant is given an opportunity to make assertions, यानी कि जो व्यक्ति कंप्लेंट लेकर आया है मजिस्ट्रेट के सामने किसी पब्लिक सर्वेंट की, तो मजिस्ट्रेट क्या करेंगे, उस पब्लिक सर्वेंट को अपनी कोर्ट में बुलाएंगे और कहेंगे बताओ आप अपनी जो ड्यूटी डिस्चार्ज कर रहे थे, पब्लिक ड्यूटी जो आप कर रहे थे, उस समय बोला गया है ये व्यक्ति आए हैं और ये बोल रहे हैं कि आपने अपनी ड्यूटी में ड्यूटी करते समय ये ये ऑफेंस किया या ऐसे ऐसे एक्ट किया है, तो आप अपने आप को जस्टिफाई करिए। यानी कि एक चांस दिया गया उस पब्लिक सर्वेंट को अपने आप को एक इनोसेंट बताने के लिए, एक अपने आप को पूरी एक जो सिचुएशन हुई थी वो बताने के लिए। तो आपको क्या लगता है कि अगर किसी पब्लिक सर्वेंट को कोर्ट के सामने बुलाया गया तो वो ये बोल दे कि हाँ साहब मैंने ऑफेंस किया है, वो तो मना ही करेगा, मैनिपुलेट ही करेगा सिचुएशन को, ठीक। दूसरी कंडीशन क्या है, report containing facts and circumstances of the incident from the officer superior to such police officer is received. इसके साथ साथ जब उस पब्लिक सर्वेंट को उन्होंने एक चांस दी, एक अपॉर्चुनिटी दी कि अपने आप को जस्टिफाई करिए, ये स्टेप फॉलो करने के बाद वो दूसरा स्टेप फॉलो करेंगे, वो उस पब्लिक सर्वेंट के सुपीरियर अथॉरिटी, जैसे कि अगर कोई पुलिस ऑफिसर हुआ तो उस एरिया के जो एसपी हैं उनको बोलेंगे कि आप अपनी एक रिपोर्ट तैयार करके मुझे भेजिए कि आपका जो ये पब्लिक सर्वेंट है क्या ये ऐसे ऐसे कार्य कर सकता है, ठीक। तो ये दोनों कंडीशन फुलफिल होनी चाहिए। अब आप खुद सोचिए क्या ये दोनों कंडीशन जस्टिफाई है? बीएनएसएस में ये दोनों कंडीशन जस्टिफाई है? क्या कोई पब्लिक सर्वेंट अपने आप को बोल देगा कि मैंने ऑफेंस किया है, ये पता होने के बावजूद भी कि मैं जिसके सामने बोल रहा हूँ उसके पास पावर है, वो मेरी ड्यूटी भी खा सकता है, वो मुझे पनिशमेंट भी दे सकता है। दूसरी कंडीशन ये है कि भाई सुपीरियर पुलिस ऑफिसर से रिपोर्ट मांगी जा रही है, तो आपको क्या लगता है जो पुलिस ऑफिसर्स होते हैं या कोई भी पब्लिक सर्वेंट हो, वो अपने जो नीचे, उनके जो नीचे ऑफिसर्स होते हैं उनकी बुराई कर देंगे? अगर बुराई करेंगे तो उनकी डिपार्टमेंट की बुराई हो रही है ना, तो ये तो कोई भी पब्लिक सर्वेंट नहीं चाहेगा कि वो अपनी डिपार्टमेंट की बुराई करे, अपने हर एक ऑफिसर को बचाना ही चाहेंगे, ठीक। तो एक कंडी एक प्रोविजन तो इन्होंने बीएनएस में ये ऐड किया है। दूसरा जो प्रोविजन ऐड किया है वो किया है इन्होंने सेक्शन नंबर 175, जो कि बात करता है, अगर हम पुरानी सीआरपीसी को देखें तो सेक्शन 156 की बात करता है, ठीक। तो उन्होंने एक न्यू प्रोविजन ऐड किया है जिसमें बोला गया है any magistrate empowered under section 210, 210 बात करता है जो 190 सीआरपीसी में था, may upon receiving a complaint against a public servant arising in course of discharge of his official duties order investigation subject to receiving a report containing facts and circumstances of incident from superior officer of police and, याद रखना है दोनों कंडीशंस होनी जरूरी है क्योंकि यहाँ पे एंड वर्ड है और नहीं है, ठीक। And after consideration of assertions made by the public servant as to the situation that led to the incident so alleged. इस वाले प्रोविजन में क्या हुआ, लेट सपोज पुलिस अपना पुलिस ऑफिसर ही लेते हैं, वो इजी पड़ जाता है समझने के लिए। पुलिस ऑफिसर अपना आ, काम कर रही थी, उन्होंने उस काम को करते हुए कोई ऑफेंस कर दिया, कोई एक भी पर्टिकुलर पुलिस ऑफिसर ले लो। अब वो जो ऑफेंस किया ना, जिसके अगेंस्ट किया, उस इंसान ने उस पब, पब, पब्लिक सर्वेंट के अगेंस्ट क्या कर दी, एफआईआर करा दी।
अब एफआईआर करा दी, ठीक है, एफआईआर हो गई। अब वो जो पुलिस ऑफिसर जो इन्वेस्टिगेशन करेंगे उस एफआईआर से रिलेटेड, वो इन्वेस्टिगेशन कर तो रहे हैं, मजबूरी हो गई क्योंकि एफआईआर हो गई, बट वो इन्वेस्टिगेशन नहीं कर रहे ढंग से जो कि होनी चाहिए थी। तो सीआरपीसी, पुरानी सीआरपीसी में तो रेमेडी थी कि हम 156 क्लोज 3 में जाके एप्लीकेशन लगाए मजिस्ट्रेट के सामने, मजिस्ट्रेट बोलेंगे इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट करिए, वो इन्वेस्टिगेशन शुरू हो जाएगी। बट यहाँ पे ना मजिस्ट्रेट के हाथ बंध गए हैं। उन्होंने क्या कहा, मतलब इसमें क्या हुआ, मजिस्ट्रेट जब तक इन्वेस्टिगेशन का ऑर्डर नहीं देंगे जब तक कि ये दोनों कंडीशंस फुलफिल ना हो जाए। पहली, सुपीरियर ऑफिसर से रिपोर्ट मंगवाना। दूसरी, जिस पुलिस ऑफिसर के अगेंस्ट एफआईआर हुई या कोई भी केस इंस्टीट्यूट हुआ है, उससे खुद ही उसको बुलाना कोर्ट में और पूछना कि आपने सच में ऐसा किया भी है, आप अपने फैक्ट्स बताइए। तो क्या लगता है दोनों कंडीशंस एक सच्ची, मतलब दोनों जो कंडीशंस हैं, क्या ये सच्ची घटना बता देंगे कि ऐसे अपराध हुआ है? पुलिस ऑफिसर जिसने ऑफेंस किया वो तो बिल्कुल नहीं बताएगा, वो तो मैनिपुलेट ही करेगा, कोई और सिचुएशन बना देगा। इनके लिए तो ये ईजी हो जाता है क्योंकि ट्रेनिंग ही इस चीज़ की मिलती है। और जो सुपीरियर ऑफिसर है, क्या वो अपने डिपार्टमेंट का नाम खराब करेंगे? क्योंकि अगर ऐसा इंसिडेंट वो बता देंगे और उन्होंने ऑफेंस सच में अगर किया भी है तो न्यूज़पेपर में आ जाएगा। न्यूज़पेपर में आने का मतलब उस डिस्ट्रिक्ट के बारे में गलत आ जाएगा, उस डिस्ट्रिक्ट के गलत के आने का मतलब उस एसपी के अगेंस्ट ये हो जाएगा कि आप उस डिस्ट्रिक्ट में रह रहे थे और बीइंग एन एसपी आपके इस एरिया में अपराध बढ़ रहे हैं घटने के बजाय। तो ये सिचुएशन तो मुझे लगता नहीं कि ऐसा कुछ होगा। तो इससे अब क्या हो रहा है कि इससे अब पुलिस ऑफिसर का जो खौफ था कि हाँ अगर हम अपराध करेंगे तो हम पे केस हो जाएगा, इन्वेस्टिगेशन शुरू हो जाएगी, अब ये कहीं ना कहीं कुछ हद तक कम हो गया है। क्या पुलिस ऑफिसर्स की अब हो गई है दादागिरी स्टार्ट हो सकती है कि अगर वो इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं तो वो अपनी मर्जी से इन्वेस्टिगेशन करेंगे। उनसे इन्वेस्टिगेशन करते हुए कुछ अपराध हो गया या कोई भी अपनी पब्लिक ड्यूटी को डिस्चार्ज करते हुए कोई भी अपराध हो गया एक्स वाई जेड, तो उन्हें अब डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि बी एन एस ने उनको काफ़ी हेल्प कर दी है इनडायरेक्टली। मेर, मेरा इंटरप्रिटेशन तो यही है, बाकी जो आपका इंटरप्रिटेशन है कमेंट करके बताइए आपको क्या लगता है कि ये जो प्रोविजंस ऐड हुए हैं बी एन एस में, बी एन एस एस में, ये सही प्रोविजन है या इनको अमेंडमेंट की ज़रूरत है। मेरे को तो लगता है इन फ्यूचर ये इस प्रोविजन से रिलेटेड पी I L या केस लॉज, केस फाइल होंगे हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट में, बट उसमें अभी टाइम है। ठीक, तो आपको ये आई होप ये लेक्चर समझ में आया होगा कि पुलिस की दादागिरी स्टार्ट कैसे हो गई। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.